इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे CPU clock और Co-processor के बारे में। CPU clock क्या होती है पहले ये देख लेते हैं। हमारा जो CPU है इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा ऑपरेशंस हो रहे होते हैं और उन ऑपरेशंस की जो स्पीड है वो दरअसल क्या कहलाती है, वो दरअसल हमारी CPU clock कहलाती है। इसको नापा जाता है मेगाहर्ट्ज़ में और जब ये ज़्यादा यूनिट, इसका जो बड़ा यूनिट होता है वो कहलाता है गीगाहर्ट्ज़। हर्ट्ज़ से यहाँ पे क्या मुराद है? हर्ट्ज़ से यहाँ पे मुराद है साइकिल पर सेकेंड। अब हम यहाँ पे ये समझते हैं कि ऑपरेशन से यहाँ पे क्या मतलब है, CPU कौन सा ऑपरेशन करता है और यहाँ पे साइकिल का क्या मतलब है। ये दो चीज़ें हमने समझनी है, तब हमें क्लॉक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो CPU जो है उसके अंदर जो मेन ऑपरेशन ये होता है कि हमारा जो CPU है उस CPU के अंदर काम क्या करना होता है, उसका काम क्या होता है, उसका काम होता है प्रोसेसिंग करना। यानी हम जो भी टास्क उसको करने के लिए कहते हैं या जो भी इंस्ट्रक्शंस तक पहुंचती है ये इसको प्रोसेस करता है। लेकिन ये जो हमारी इंस्ट्रक्शन होती है ये इनिशियली कहाँ पे स्टोर होती है, ये इनिशियली स्टोर होती है रैम के अंदर। रैंडम एक्सेस मेमोरी में हमारी इंस्ट्रक्शन स्टोर होती है। तो CPU क्या करता है कि रैम से इंस्ट्रक्शन को फेच करता है। फेच करने के बाद इसको यहाँ पे अपने पास लेके आता है, यहाँ पे ये डिकोड करता है, यानी उसको ट्रांसलेट करता है, उसको डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करता है और फिर आखिर में क्या करता है, उसको एग्जीक्यूट करता है। यानी CPU एक इंस्ट्रक्शन के ऊपर तीन काम परफॉर्म करता है। नंबर 1, सबसे पहले वो फेच करेगा इंस्ट्रक्शन को, उसके बाद जो दूसरा काम वो करेगा वो उसको डिकोड करेगा और तीसरा काम जो उसने करना होता है वो इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है। तब जाके हमारी पूरी इंस्ट्रक्शन प्रोसेस होती है। अब ये तमाम तीन स्टेप्स उसने किए हैं एक इंस्ट्रक्शन के ऊपर, जो कि हमारी रैम की फर्स्ट मेमोरी लोकेशन पे आके स्टोर हुई है। अब उसके बाद ये तीनों स्टेप्स जो हैं ये रिपीट होते हैं और जिसकी वजह से हमारे पास एक बनता है साइकिल। साइकिल कहते हैं कि आप एक स्टेप करें, सेकंड स्टेप करें, थर्ड स्टेप करें, उसके बाद फिर से आपने क्या करना है, फिर से आपने फर्स्ट स्टेप करना है। तो आपका एक साइकिल जो कंप्लीट होता है उसके अंदर इंस्ट्रक्शन फेच होती है, डिकोड होती है, एग्जीक्यूट होती है, उसके बाद फिर अगला साइकिल शुरू हो जाता है। ये कहलाता है CPU साइकिल। तो क्लॉक कहते हैं कि एक सेकंड के अंदर CPU जो है वो कितने साइकिल्स परफॉर्म करेगा, वो दरअसल उसकी CPU clock कहलाती है और इसको नापा जाता है हर्ट्ज में। हम ये अच्छी तरह से जानते हैं कि वो माइक्रो प्रोसेसर जिसका जो है वो CPU clock cycle ज़्यादा होता है वो ज़्यादा फास्ट होता है, वो ज़्यादा तेज़ होता है। अब यहाँ पे 1 मेगाहर्ट्ज़ का क्या मतलब है? 1 मेगाहर्ट्ज़ से यहाँ पे मुराद है 1 मिलियन साइकिल्स पर सेकंड। यानी एक प्रोसेसर है, अगर उसकी CPU clock जो है 1 मेगाहर्ट्ज़ है तो इसका क्या मतलब हुआ कि वो एक सेकंड के वक्त में 1 मिलियन साइकिल्स परफॉर्म कर सकता है। एक साइकिल हमने समझा कि एक साइकिल क्या होता है, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि एक सेकंड के अंदर 1 मिलियन साइकिल्स परफॉर्म कर सकता है एक माइक्रो प्रोसेसर। और अगर एक माइक्रो प्रोसेसर है वो 1 गीगाहर्ट्ज़ का है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि वो एक सेकंड के वक्त में 1 बिलियन साइकिल्स परफॉर्म कर सकता है, यानी एक सेकंड का वक्त गुजरेगा और हमारा माइक्रो प्रोसेसर 1 बिलियन साइकिल्स कर लेगा, यानी 1 बिलियन इंस्ट्रक्शंस को वो जो है वो उसके ऊपर ये तीन स्टेप्स परफॉर्म कर लेगा, फेच, डिकोड और एग्जीक्यूट का। तो ये जो चीज़ है ये कहलाती है हमारे पास CPU cycle. इससे हमें पता चलता है कि CPU के अंदर जो ऑपरेशंस हो रहे हैं, CPU के अंदर ये ऑपरेशंस हो रहे होते हैं, इन ऑपरेशंस की स्पीड क्या है। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ साइकिल्स होंगे उतना ज़्यादा हमारा CPU तेज़ होगा। अब यहाँ पे हमने क्या किया है कि एक कंपैरिजन चार्ट बनाया है कि माइक्रो प्रोसेसर जब लॉन्च हुआ 1978 में पब्लिक पर्पस के लिए, उसका नाम था 8086 और उसके अंदर जो रजिस्टर इस्तेमाल हो रहे थे उनका साइज था 16 बिट। उसकी क्लॉक स्पीड थी मेगाहर्ट्ज़ में। और उसके बाद जितने भी प्रोसेसर आते गए वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ ईयर्स में, उन तमाम की स्पीड मेगाहर्ट्ज़ तक ही रही। लेकिन रेवोल्यूशन आया 1999 में जब पेंटियम 3 ईजाद हुआ और उसमें जो हमारे पास क्लॉक स्पीड थी वो बढ़ गई 1.13 गीगाहर्ट्ज़, यानी कि बिलियंस साइकिल्स एक सेकंड के अंदर परफॉर्म करना शुरू कर दिया माइक्रो प्रोसेसर ने। और 1999 के हिसाब से ये जो कंप्यूटर था ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट था। उसके बाद अगले साल मज़ीद डेवलपमेंट हुई और हमारे पास पेंटियम 4 जो है वो माइक्रो प्रोसेसर आया, जिसकी जो मैक्सिमम स्पीड उस वक्त थी वो थी 3.0 गीगाहर्ट्ज़, जो कि उस ज़माने का फास्टेस्ट कंप्यूटर माना जाता था। अभी जो लेटेस्ट प्रोसेसर आए हैं इनको भी हम देख लेते हैं। 2006 में लॉन्च हुआ था कोर 2 डू, जिसने पेंटियम 4 को रिप्लेस कर लिया था और उसकी क्लॉक स्पीड जो थी वो हमारे पास थी 3.2 गीगाहर्ट्ज़, यानी 3.2 यानी 3 बिलियन इंस्ट्रक्शंस जो है वो 3 बिलियन साइकिल्स परफॉर्म कर सकता है कोर 2 डू. उसके बाद डेवलपमेंट होती गई, ईयर बाय ईयर 2008 में कोर i3 launch हुआ और उसकी स्पीड थी 3.4 गीगाहर्ट्ज़। और उसके बाद कोर i5 launch हुआ, उसकी स्पीड थी 3.8 गीगाहर्ट्ज़। और हमारे पास कोर i7 जो लेटेस्ट जो प्रोसेसर मौजूद है इसकी स्पीड है 4 गीगाहर्ट्ज़। और जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है 2018 में वो है कोर i9, इसकी स्पीड हमारे पास आती है 4.2 गीगाहर्ट्ज़, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पीड है, यानी इतनी cycles per second, 4 billion cycle per second perform कर सकता है। तो ये हमने समझ लिया कि क्लॉक स्पीड किसे कहते हैं या क्लॉक साइकिल क्या होता है। अब हम बात करते हैं जो इसके अंदर दूसरी चीज़ हमने समझनी है कि Co-processor क्या होता है। Co-processor दरअसल एक सब ऑर्डिनेट है टू मेन CPU। हमारा जो मेन CPU है ये उसके अंडर काम कर रहा होता है, यानी जहाँ पे CPU को हमें कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं, थोड़ी सी मुश्किल कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं, वहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ती है Co-processor की। वो क्या करता है कि वो जितना भी डाटा ओवरलोड है उसको हैंडल करता है और CPU का जो ऑपरेशंस होते हैं उन्हें वो स्पीड अप कर देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम इसकी एक एग्जांपल लें तो इसके अंदर एक आती है math processor chip. Math processor chip जो है वो इंस्टॉल कर दी जाती है कंप्यूटर में ताकि कंप्यूटर जो है वो कॉम्प्लेक्स न्यूमेरिकल कैलकुलेशंस जो है वो परफॉर्म कर सके। ये वो उन कंप्यूटर्स में किया जाता है जहाँ पे हमें कॉम्प्लेक्स मैथ्स के प्रॉब्लम्स हल करने होते हैं। इसके अलावा मैथ को प्रोसेसर चिप जो है वो ओवरऑल जो ग्राफिक्स एबिलिटी है कंप्यूटर की उसको भी इन्हांस कर देती है, उसको भी बढ़ा देती है। इसको अगर हम पिक्चर में देखें तो हमारे सामने इस तरह की Co-processor लगे होंगे हमारे। अगर आप चेक करना चाहें, अगर आपको पता है कि आपके कंप्यूटर में Co-processor लगे हुए हैं तो आपको मदरबोर्ड पे इस तरह की चिप्स नज़र आएंगी इंटेल की। ये दरअसल क्या होते हैं, हमारे मेन जो CPU है उसके साथ एज ए सब ऑर्डिनेट काम करते हैं, यानी उसके अंडर काम करते हैं और उसका तमाम ओवरलोड बर्दाश्त करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने ये सीखा कि Co-processor किसे कहते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आज हमने पढ़ी है वो दरअसल है CPU clock.